हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपके मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं Graph Theory पर। और इससे पहले वाली वीडियोस में हमने डिस्कस किया हुआ था कनेक्टेड ग्राफ पर, लेकिन वहाँ पर हमने जो ग्राफ देखा था वो देखा था अनडायरेक्टेड ग्राफ, और अब हम देखने वाले हैं connectedness in directed graph. तो दोस्तों, यदि हमारा जो ग्राफ है वो डायरेक्टेड दिया रहता है तब यहाँ पे सिंपल कनेक्टेड पर बात नहीं होती है, यहाँ पर बात होती है स्ट्रांगली कनेक्टेड, weakly connected या फिर unilaterally connected. तो आज हम इन तीनों पर ही डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम देखेंगे ये स्ट्रांगली कनेक्टेड क्या होता है। देखिए, a directed graph is called strongly connected if for any pair of vertices of the graph both the vertices of the pair are reachable from one another. देखिए, यदि आपके पास कोई ग्राफ दिया हुआ है, उस ग्राफ में से यदि आप कोई भी दो वर्टेक्स उठाते हैं तो वह एक दूसरे से कनेक्टेड होने चाहिए। मीन्स यदि u और v दो वर्टेक्स है तब u से v और v से u दोनों ही रीचेबल होना चाहिए, तभी वह ग्राफ क्या कहलाएगा, स्ट्रांगली कनेक्टेड कहलाएगा। इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए हमारे पास कोई एक ग्राफ दिया हुआ है इस तरह से, वर्टेक्स है वन टू थ्री फोर और यहाँ पे कुछ एजेस इस तरह से दी हुई है। डायरेक्टेड ग्राफ है इसलिए एज में डायरेक्शन दी हुई रहेगी। ओके, अब हमको ये देखना है कि ये जो ग्राफ आपको दिया हुआ है स्ट्रांगली कनेक्टेड है या नहीं। तो इसके लिए हम एक टेबल बनाते हैं जिससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि किस तरह से चेक किया जाता है। सबसे पहले हम यहाँ पे लिख रहे हैं पेयर ऑफ वर्टाइसेस, ठीक है। इसके बाद इसका देखेंगे हम फॉरवर्ड पाथ, फिर ये जो पेयर ऑफ वर्टाइसेस हम देख रहे हैं इसका हम देखेंगे रिवर्स, रिवर्स पेयर, ओके। और फिर इसके लिए देखेंगे बैकवर्ड पाथ। फॉर एग्जांपल, यदि वन से टू के लिए हम देख रहे हैं तो यहाँ पे पेयर क्या बनेगा, वन टू, तो इसका रिवर्स पेयर क्या बनेगा, टू वन। अब जितने भी यहाँ पे पेयर बनते हैं और जितने भी फिर इनके रिवर्स पेयर बनते हैं सभी के लिए हमको फॉरवर्ड और बैकवर्ड पाथ मिलना चाहिए, तभी वह क्या कहलाएगा, strongly connected graph कहलाएगा। तो देखिए पेयर क्या क्या बनेगा, वन का कॉम्बिनेशन लेते हैं, वन का कॉम्बिनेशन टू से, वन का कॉम्बिनेशन थ्री से और वन का कॉम्बिनेशन फोर से। इनका रिवर्स कर लेते हैं, वन का वन टू का टू वन हो गया, वन थ्री का थ्री वन हो जाएगा और वन फोर का फोर वन हो जाएगा। अब टू का कॉम्बिनेशन किस किस के साथ बनेगा, टू का वन के साथ, टू का थ्री के साथ, टू का फोर के साथ। तो देखिए टू का वन के साथ लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि टू का वन यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है। तब क्या लिख दें हम, टू थ्री और टू फोर, इनका रिवर्स लिख लेते हैं, थ्री टू फोर टू। अब थ्री का कॉम्बिनेशन देख लेते हैं। तब थ्री का कॉम्बिनेशन वन के साथ लिखा हुआ है, थ्री का कॉम्बिनेशन टू के साथ लिखा हुआ है, थ्री का कॉम्बिनेशन फोर के साथ लिख लेते हैं। रिवर्स क्या हो जाएगा, फोर थ्री। फोर का कॉम्बिनेशन देख लेते हैं, फोर का वन के साथ लिखा हुआ है, फोर का टू के साथ लिखा हुआ है, फोर का थ्री के साथ लिखा हुआ है। तो ये इतने हमारे पेयर बनेंगे। अब इन सब के लिए हमको देखना है फॉरवर्ड पाथ और बैकवर्ड पाथ। यदि वन से टू का फॉरवर्ड पाथ दिया है तब टू से वन का भी पाथ होना चाहिए। तो देखिए वन से टू का, वन से टू दिया हुआ है, डायरेक्ट है, तो ये फॉरवर्ड पाथ है। अब इसके लिए देखेंगे बैकवर्ड पाथ। इसके लिए बैकवर्ड पाथ देखने का मतलब है रिवर्स पेयर के लिए पाथ देखना, ठीक है। तो या तो आप इसके लिए अगर इस कॉलम को आप लिख रहे हैं तो रिवर्स पेयर के लिए क्या कहलाएगा, फॉरवर्ड पाथ ही कहलाएगा, ओके। और यदि आप इस कॉलम को नहीं लिख रहे हैं, ये मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया है, यदि आप इस कॉलम को नहीं लिख रहे हैं तब इसी पेयर के लिए ये बैकवर्ड पाथ कहलाएगा। कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने यहाँ पे रिवर्स पेयर आपको बता दिया है, ठीक है। तो वन से टू का फॉरवर्ड पाथ क्या है, वन टू, और वन से टू का रिवर्स या बैकवर्ड पाथ क्या कहलाएगा, देखिए अब टू से वन हम कैसे पहुँचेंगे, टू से फोर पर आएंगे और फोर से वन पर पहुँचेंगे, तो टू फोर वन, ओके। फिर वन थ्री, वन थ्री का फॉरवर्ड पाथ क्या है, वन से थ्री पे आप कैसे पहुँच रहे हो, डायरेक्ट ही है, तो यहाँ पे वन से आप थ्री जा सकते हो। अब वन से थ्री का बैकवर्ड पाथ, इसका मतलब थ्री वन का फॉरवर्ड पाथ, तो थ्री से वन कैसे पहुँचेंगे, थ्री से वन पहुँचने के लिए हमारे पास रास्ता है थ्री से टू, टू से फोर और फोर से वन, थ्री से टू, टू से फोर और फोर से वन, ठीक है। फिर वन से फोर, वन से फोर के लिए रास्ता क्या है, वन से टू, टू से फोर, वन से टू, टू से फोर। इसका रिवर्स पाथ क्या बनेगा या बैकवर्ड पाथ क्या बनेगा, फोर से वन जाना है हमको, तब फोर से वन डायरेक्ट है, ओके। टू से थ्री, टू से थ्री जाने के लिए टू से फोर आएंगे और फोर से थ्री पर जाएंगे, टू से फोर और फोर से थ्री। थ्री से टू जाने के लिए क्या करेंगे, थ्री से टू डायरेक्ट दिया हुआ है, ओके। टू से फोर, टू से फोर जाने के लिए डायरेक्ट है। फोर से टू के लिए क्या है, देखिए फोर से वन जाना पड़ेगा और वन से टू पे जाना पड़ेगा, तो फोर से वन हो गया और वन से टू हो गया। थ्री से फोर, थ्री से फोर के लिए रास्ता डायरेक्ट नहीं है, तो थ्री से कहाँ जाएंगे टू पे, और टू से कहाँ जाएंगे फोर पे, थ्री से टू और टू से फोर। और फिर फोर से थ्री के लिए क्या है, डायरेक्ट दिया हुआ है, तब ये हो गया फोर से थ्री। ओके, तो दोस्तों कंफ्यूज मत होइएगा, यदि आप पेयर ऑफ वर्टाइसेस लिख रहे हैं तब इसके लिए फॉरवर्ड पाथ और बैकवर्ड पाथ लिखिए, और यदि आप रिवर्स पेयर साथ में बता रहे हैं तब इसके लिए आप बैकवर्ड पाथ ना बोल के इसको क्या बोलेंगे, फॉरवर्ड पाथ ही बोलेंगे। ठीक है, या फिर सिर्फ आप पाथ बोलकर भी काम चला सकते हैं। तो ये ऑप्शनल है, आप टेबल में सिर्फ इतना करिएगा, pair of vertices, forward path, backward path. तो वन टू का फॉरवर्ड पाथ क्या है, वन टू, और बैकवर्ड पाथ क्या है कि आपको टू से वन आना है तो टू से फोर, फोर से वन। कहने का मतलब ये है कि यदि आपके पेयर ऑफ वर्टाइसेस ये हैं तो इनमें दोनों तरफ से रीचेबल होना चाहिए, वन से टू भी रीचेबल होना चाहिए और टू से वन का भी रीचेबिलिटी होना चाहिए। वन से थ्री की है तब थ्री से वन की भी है, वन से फोर है तब फोर से वन भी है, टू से थ्री है थ्री से टू भी है, टू से फोर है और फोर से टू भी है, थ्री से फोर है और फोर से थ्री भी है, तब जाकर ये ग्राफ आपका कहलाएगा strongly connected graph. Okay friends, अब नेक्स्ट देखते हैं हम वीकली कनेक्टेड। वीकली कनेक्टेड का मतलब क्या होता है, a directed graph is called connected और वीकली कनेक्टेड। यदि हम सिर्फ वीकली कनेक्टेड पर बात कर रहे हैं तो इसका मतलब हम इसको क्या बोल सकते हैं, सिर्फ कनेक्टेड भी बोल सकते हैं। If it is connected as an undirected graph in which each directed edge is converted to an undirected graph. Simply है कि यदि वीकली कनेक्टेड के बारे में बात हो रही है, इसका मतलब हमारे पास यदि कोई डायरेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है तो हम उसको किस तरह कंसीडर कर लें, अनडायरेक्टेड ग्राफ के फॉर्म में कंसीडर कर लें। और यदि वह ग्राफ कनेक्टेड ग्राफ है तब क्या माना जाएगा कि वह ग्राफ वीकली कनेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल इस तरह हमारे पास वर्टेक्स दिए हुए हैं वन टू थ्री फोर और ये डायरेक्शन दी हुई है। अब यदि देखा जाए कि ये स्ट्रांगली कनेक्टेड है या नहीं, तो देखिए वन से टू का पेयर दिया हुआ है तो वन से टू यहाँ पे पाथ दिया हुआ है, लेकिन टू से वन के लिए कोई पाथ है क्या? टू से वन के लिए कोई भी पाथ यहाँ पे नहीं है। इसका मतलब यदि पेयर हमारे पास वन टू है तो वन टू का पाथ ये है, लेकिन टू से वन कोई पाथ हमको नहीं दिया हुआ है, तब ये स्ट्रांगली कनेक्टेड तो होगा नहीं। अब वीकली कनेक्टेड का मतलब क्या है कि हम इसको क्या करें, पहले अनडायरेक्टेड ग्राफ के फॉर्म में मान लें, तो ये हमको डायरेक्टेड ग्राफ दिया हुआ है, और यदि हम इसको अनडायरेक्टेड ग्राफ मान लें तब डायरेक्शन सब हटा देते हैं, इस तरह से ये ग्राफ हो गया। अब ये ग्राफ आपका कनेक्टेड है क्या? बिल्कुल कनेक्टेड है। वन से आप हर वर्टेक्स पे जा सकते हैं, टू से भी आप सारे वर्टेक्स पे जा सकते हैं, थ्री से भी जा सकते हैं और फोर से भी जा सकते हैं। तब ये जो ग्राफ है ये कहलाएगा वीकली कनेक्टेड ग्राफ। ठीक है, तो वीकली कनेक्टेड ग्राफ में कुछ नहीं करना है आपको, जो भी डायरेक्शन दी है उसको इग्नोर करना है और इसको कंसीडर करना है अनडायरेक्टेड ग्राफ के फॉर्म में, और फिर ये देखना है कि कनेक्टेड है या नहीं है, तब ये कहलाएगा weakly connected graph.
थर्ड दिया हुआ है यूनिलेटरली कनेक्टेड। देखिए यहाँ पे वर्ड है यूनी, इसका मतलब होता है वन वे, ठीक है, या एक तरफ से, तो वन वे डायरेक्शन आपको देखना है। अब क्या है, a simple directed graph is said to be unilaterally connected if for any pair of vertices of the graph at least one of the vertices of the pair is reachable from other vertex. जिस तरह हमने स्ट्रांगली के लिए चेक किया था, तो स्ट्रांगली हमने क्या चेक किया था, फॉरवर्ड और बैकवर्ड दोनों पाथ चेक किए थे और दोनों ही हमको मिलना चाहिए। यहाँ पर क्या है, दोनों पाथ चेक करिए, लेकिन किसी एक में भी अगर हमको पाथ मिल जाता है, या तो फॉरवर्ड या बैकवर्ड, तो वह ग्राफ कहलाएगा यूनिलेटरली कनेक्टेड, लेकिन सभी वर्टेक्स के पेयर के लिए मिलना चाहिए। एग्जाम्पल देख लेते हैं, vertex one two three four, कुछ इस तरह से एजेस दी हुई हैं। ओके, क्या क्या पेयर बनेंगे यहाँ पे, वन से टू, वन से थ्री, वन से फोर। अब रिवर्स पेयर हम यहाँ पे नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, तो वन से टू है, वन से थ्री, वन से फोर है। टू से वन लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है। टू से थ्री, टू से फोर। फिर आते हैं थ्री के साथ, तो थ्री से वन नहीं लिखना है, थ्री से टू नहीं लिखना है, थ्री से फोर लिख लेते हैं। फिर फोर का कॉम्बिनेशन देखते हैं, तो फोर से वन भी नहीं लिखना है, फोर से टू और फोर से थ्री, इतने हमारे पास पेयर यहाँ पे बनेंगे। अब इसके लिए देखते हैं पाथ, बैकवर्ड और फॉरवर्ड दोनों देखना रहेगा। फॉरवर्ड देख लेते हैं और बैकवर्ड देख लेते हैं, ठीक है। तो फॉरवर्ड पाथ क्या बनेगा, वन से टू दिया हुआ है, ठीक है। टू से वन दिया है क्या, देखिए टू से वन यहाँ पे नहीं दिया है। वन से थ्री, वन से थ्री नहीं दिया है। थ्री से वन दिया है क्या, थ्री से फोर, फोर से वन जा सकते हैं, थ्री से फोर, फोर से वन। वन से फोर देखते हैं, वन से फोर आपको नहीं दिया है। फोर से वन दिया है क्या, फोर से वन डायरेक्ट दिया हुआ है। टू से थ्री, टू से थ्री आप नहीं जा सकते। थ्री से टू दिया है पाथ। टू से फोर, टू से फोर आप नहीं जा सकते। फोर से टू जा सकते हैं, फोर से वन और वन से टू। थ्री से फोर जा सकते हैं, डायरेक्ट है। फोर से थ्री आप नहीं जा सकते, ठीक। तो देखिए अब इसमें किसी किसी पेयर का फॉरवर्ड पाथ नहीं है, किसी का बैकवर्ड पाथ नहीं है, लेकिन कंडीशन क्या कहती है, एटलीस्ट One of the vertices of the pair is reachable from other vertices या अदर वर्टेक्स। तो यदि हम पेयर ले रहे हैं वन टू का, तो वन से टू यहाँ पहुँच रहा है, भले ही टू से वन हम पहुँचे या ना पहुँचे, तो ये भी ठीक है। वन से थ्री देखते हैं तो वन से थ्री आप नहीं पहुँच पा रहे, लेकिन थ्री से वन आप पहुँच पा रहे हैं, ठीक है। वन से फोर आप नहीं पहुँच पा रहे हैं, लेकिन फोर से वन रीचेबल है। टू से थ्री रीचेबल नहीं है, लेकिन थ्री से टू रीचेबल है। टू से फोर रीचेबल नहीं है, लेकिन फोर से टू रीचेबल है। थ्री से फोर रीचेबल है, भले ही फोर से थ्री रीचेबल हो या ना हो। एटलीस्ट वन डायरेक्शन आपका यहाँ पे मिल जाना चाहिए, तब ये जो ग्राफ है ये किस तरह का कहलाता है, unilaterally connected graph कहलाता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये आज हमने देखा है कि डायरेक्टेड ग्राफ में किस तरह से हम चेक करते हैं कि वो कनेक्टेड ग्राफ है या नहीं है, और तीन इसके टाइप है, तीनों पे हमने डिस्कस कर लिया है। यदि आपको आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.